Dausa में JJP प्रत्याशी आशुतोष झालानी पर अज्ञात बदमाशों ने हमला कर दिया। हमले में प्रत्याशी का चेहरा झुलस गया। जख्मी हालत में प्रत्याशी को राजकीय अस्पताल पहुँचाया गया। डॉक्टर ने प्राथमिक इलाज के बाद प्रत्याशी को जयपुर रेफर कर दिया। जयपुर में उनकी हालत सामान्य होने पर अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। हमले में दो लोग घायल हुए हैं। वहीं बदमाशों ने मारपीट के दौरान वाहन को आग के हवाले भी किया। घटना से जुड़ा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। घटना जिले के मंडावर थाना के इलाके के एदलपुर गांव की है। बताया जा रहा है कि JJP प्रत्याशी का वाहन चालक और सेक्रेटरी हमले में घायल हो गए। JJP पार्टी के प्रत्याशी ने पुलिस को बताया कि सोमवार की देर रात करीब एक से डेढ़ बजे के बीच पुश्तैनी गांव बनावर से वाहन से भैरू बाबा की पूजा अर्चना कर लौट रहे थे। एदलपुर गांव के पहले पावर हाउस के पास सुनसान जगह पर अचानक करीब चार पांच बदमाशों ने वाहन पर पथराव किया। बाद में वाहन को रुकवाकर मारपीट की। Petrol से भरी बोतल से वाहन को आग के हवाले कर दिया। शोर मचाने पर बदमाश मौके से फरार हो गए। घटना की सूचना पर पुलिस टीम मौके पर पहुंची। थाना अधिकारी का कहना है कि मामले में जांच जारी है। उधर कुछ दिनों पहले प्रत्याशी ने उपखंड अधिकारी से सुरक्षा की मांग की थी, पर पुलिस प्रशासन ने वक्त रहते सुरक्षा मुहैया नहीं करवाई।